हेलो दोस्तों, अभिनव नाम है मेरा, स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप लोगों का आपके अपने YouTube channel maths by Abhinav Rajput में और Day 11 ऑफ 36 डेज के सीरीज में, या यूं कह लो समापन 1.0 में। आज हम लोग Simple Interest करने वाले हैं। इससे पहले 10 क्लासेस हो चुकी है, आई होप आप लाइन से देख रहे हो, और जो मैं पीडीएफ आपको हमारे Telegram channel maths by Abhinav Rajput पे दे रहा हूं उसे आप सॉल्व भी कर रहे हो और प्रैक्टिस भी कर रहे हो। मेनली जो बच्चे बिल्कुल नए हैं नए हैं 36 डेज का हमारा प्रैक्टिस सीरीज है जिसमें ये 11वां दिन है Simple Interest. ऐसे ही compound, time and work, pipe and cistern वगैरह ब्ला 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 इस तरीके से चलेगा। आप यूं कह सकते हो by the end of this week आपका कंपाउंड इंटरेस्ट फिनिश हो चुका होगा। Okay, and by the end of next week आप देखोगे अगले वीक हम लोग क्या क्या करने वाले हैं, time and work, pipe and cistern, time speed and distance, train, boat, यानी कि कुल मिला के अर्थमेटिक फिनिश कर दोगे आप सिक्सटीन्थ ऑफ अगस्त तक। नेक्स्ट वीक तक आपका अर्थमेटिक फिनिश हो जाएगा, फिर हमारा बच जाएगा एडवांस का पोर्शन। ठीक है, तो आप लाइन से देखते रहो, बहुत फायदा होगा। और डेट वाइज अभी तक जैसे जैसे डेट डला हुआ है बिल्कुल वैसे ही अपलोड हो रहा है, कोई भी आगे पीछे नहीं, रोज रात को 9 बजे। ओके, और मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि ऐसी सीरीज ना अभी तक यूट्यूब पे बनी नहीं है, कोई बना नहीं सकता, क्योंकि इसमें ना इतने कंटेंट्स है, इतने हर टाइप के क्वेश्चंस कवर है। कोई भी बंदा ना बुक्स को सॉल्व करवाने की कोशिश नहीं करता है। क्यों नहीं करता है? उन्हें वो दिख रहा होता है कि अगर मैंने बुक्स बहुत अच्छे से पढ़ा दिया ना तो फिर मेरे ना जो हमारा जो पेड कोर्स है वो रिफ्लेक्ट हो जाएगा, उस पर इसका नेगेटिव इंपैक्ट हो सकता है। लेकिन मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूं, आप अच्छे से करो, बेस्ट वे है प्रैक्टिस करने का। इवन मैं तो ये कह रहा हूं कि अगर कोई बच्चा ना सो अबव एवरेज है वो मान लो, और वो सिर्फ ये ये सीरीज कर लेता है ना, तो वो प्री मेंस कुछ भी निकाल सकता है, कुछ भी निकाल सकता है। आज हम लोग Simple Interest करेंगे। ये 8 टाइप्स है, क्वेश्चंस आपको पता है, हम लोग Competitive Maths shortcut secret जो बुक है वहां से उठाते हैं। ओके, टाइप वाइज बुक उठाते हैं। बुक काफी अच्छी है प्रैक्टिस के लिए, रिवीजन के लिए, नॉट फॉर बिगिनर, जो रिवीजन कर रहा है उनके लिए है। आप मेंस वगैरह की तैयारी करते हो तो आप इसको फॉलो कर सकते हो। ये 8 टाइप्स है, इन आठों टाइप्स को आज मैं आपको करवाने वाला हूँ। ओके है, आई होप क्लियर होगा। ओके, चलते हैं फिर अब स्टार्ट करते हैं। देखो, स्टार्ट करने से पहले कुछ कंसेप्ट्स हैं जो आपको पता होना चाहिए। देखो, सबसे पहले Simple Interest होता क्या है, इसको ना हम हिंदी में कहते हैं साधारण ब्याज। ठीक है, आज तो आपको पैसे चाहिए होता है तो आप बैंक चले जाते हो, बैंक आपको लोन दे देता है। हमेशा से ऐसा नहीं होता था। पहले क्या होता था, हम लोग ना साहूकार के पास जाते थे। ठीक है, साहूकार हमें इंटरेस्ट पे देता था, तो वो कहता था कि 2%, 5%, 1% महीने का वो दे देता था। आपने जितने पैसे दिए उसको उसका इंटरेस्ट महीने में देता रहो, देते रहो। फॉर एग्जाम्पल मान लो आप जाते हो किसी से दस हजार रुपये ले रहे हो, टेन थाउजेंड रुपीज, ठीक है। रेट ऑफ इंटरेस्ट उसने फिक्स कर रखा है टेन परसेंट, ठीक है, और आपने लिया है मान लो चार साल के लिए, ओके, कितने साल के लिए के, के लिए लिया है? चार साल का। तो बेसिकली करोगे क्या, आपको ना इंटरेस्ट देना होगा हर महीने, कितना? टेन थाउजेंड का टेन परसेंट चार साल के लिए। तो एज अ इंटरेस्ट हमें कितना पे करना पड़ेगा? Four thousand. आफ्टर फोर ईयर हमें चार हजार इंटरेस्ट और प्रिंसिपल दस हजार ये देना पड़ेगा, ठीक है, जिसको हम फोर्टीन फोर्टीन थाउजेंड टोटल इसको देना होगा। तो इसमें कुछ कंसेप्ट्स है, कुछ वर्ड्स है जो बार बार आने वाले हैं। पहला है पी, जिसको हम कहते हैं प्रिंसिपल, अगर हिंदी में बोला जाए मूलधन, ठीक है, हिंदी में क्या बोलेंगे? मूलधन। पी के बाद आ जाता है आई, आई को हम कहते हैं इंटरेस्ट, हिंदी में ब्याज। फिर आ जाता है टी, टी को हम कहते हैं टाइम, हिंदी में समय। एक और वर्ड आएगा बार बार, ए यानी अमाउंट, हिंदी में इसको कहते हैं मिश्र धन। बेसिकली जब आप मूलधन में इंटरेस्ट ऐड कर देते हो, प्रिंसिपल में इंटरेस्ट ऐड कर देते हो, तो अमाउंट आ जाता है। इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या होता है, या ब्याज का जो फॉर्मूला है क्या है देख लेना, पी आर टी अपॉन में हंड्रेड, ठीक है, प्रिंसिपल इंटू रेट अपॉन में टाइम अपॉन में हंड्रेड। ये किसका फॉर्मूला है? ब्याज का फॉर्मूला है, ध्यान रखना। ओके, अभी कुछ तरीके मैं यूज करूंगा, क्वेश्चंस देखना कैसे कैसे हम करेंगे, जिसको ना थोड़ा सा हम टाइम बचाने की कोशिश करेंगे, आपको भी वही करना है। ये कुछ बेसिक कंसेप्ट है Simple Interest का। कल हमारी क्लास कंपाउंड इंटरेस्ट पे होगी और कल की क्लास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वैसे तो आज की भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि कल की क्लास में ना हमने 35 क्वेश्चंस लिए हैं, बहुत लंबी क्लास होगी और बहुत इंपॉर्टेंट होगा आप लोगों के लिए। Sunita invested 12,000 on simple interest at the rate of 10% per annum to obtain a total amount of 20,400 after a certain period. For how many year did she invest to obtain the above amount? देखो सुनीता एक लड़की है, उसने ना एक जगह बारह हजार रुपए लगाए हैं Simple Interest पे। कितने रुपए लगाए हैं? बारह हजार। तो प्रिंसिपल कितना आ जाएगा? Twelve thousand. रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है? Ten percent. टाइम क्या है हमें नहीं पता, लेकिन अमाउंट दे रखा है, कितना अमाउंट दे रखा है? Twenty thousand four hundred. तो अगर मैं इसमें से प्रिंसिपल घटा दूं तो इंटरेस्ट आ जाएगा हमारा कितना? Eighty four hundred.
क्लियर है? कितना? 8400, यानी कि टोटल कितना है 8400। तो आपको पूछा है टाइम बताओ कितना होगा, तो टाइम देखो बेसिकली इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या होता है, पी आर टी अपॉन में 100। इंटरेस्ट कितना है 8400, प्रिंसिपल कितना है 12,000, रेट कितना है 10%, टाइम कितना है यही तो निकालना है, अपॉन में 100 तो था ही, तो ये ये 0 से 0, 2 0 से 2 0, सॉरी रेट अगर कर दिया तो 100 से दोबारा, हाँ 12,000 रेट 10 अपॉन में 100 इंटू में टाइम। अब देखो 0 से 0, 0 से 0, 1200 से कट करोगे टाइम आ जाएगा 7 ईयर, और 7 ईयर he is your answer. But इतना करने की जरूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। आपको बस ये देखना है कि 12,000 का 10% एक साल में कितना होगा, 1200 रुपए। तो बताओ 8400 कमाने में कितना टाइम लग जाएगा, 1200 से डिवाइड कर दो, 7 साल। अगर एक साल में 12 कमा रहे हो तो 8400 रुपए कितने दिन में कमाओगे, 7 साल में। ओके, लाइट रिफ्लेक्ट हो रहा है, मैं चश्मा चेंज कर लूं इफ यू डोंट माइंड। हर कोई कुछ ना कुछ फ्लॉन्ट करता है, मैं आप लोगों के सामने अपना चश्मा फ्लॉन्ट करता रहता हूँ, ठीक है। ठंडी आएगी तो फिर मैं अपने स्वेट शर्ट भी करूँगा, मेरे पास स्वेट शर्ट का कलेक्शन भी बहुत ज़बरदस्त है। ओके ओके, चलो देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हो गया है, सेकंड देखते हैं क्या है। What is the simple interest on 7200 in 7 year at the rate of 14%? अब देखो, अब थोड़ा दिमाग लगाओ, एक साल में 14% है, एक साल में 14% है, तो 7 साल में कितना होगा, 98%। क्लियर है ना? अब बताओ 7200 पे का 98% कितना होगा, यही तो पूछा है ना। अब देखो करने का वही करोगे आप, 7200 इंटू में 14 बाई 100 इंटू में 7, दो जीरो से दो जीरो काटा, ठीक है, 72 इंटू 98 किया, करना वही है, कर वही रहे हो, लेकिन अब देखोगे इसमें टाइम बच जाएगा, ये लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सीधा 98% निकाल दो 7200 का, कितना आएगा, 7200 में से 144 घटाओगे 7056 आ जाएगा। ओके, आई होप क्लियर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखो क्या है। A person <clears throat> a person borrows 20,000 at the rate of 6% per annum on simple interest for 3 year. देखो अगर 6% पे निकाला है फॉर 3 ईयर तो टोटल उसको कितना इंटरेस्ट देना पड़ेगा, 18%। He immediately lends to it another person at the rate of 8.5% for 3 year. अब देखो इसने 6% 3 साल के लिए लिया, लेकिन यानी कि ये कितना चुकाएगा, 18%। अब इसने क्या किया, ये पैसा किसी और को दे दिया, किस रेट पे, 8.5% 3 साल के लिए। तो अब बताओ ये कितना कमा लेगा इससे, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव परसेंट।
क्लियर है? अब आपसे पूछा what is the value of gain per year, बताओ ये हर साल कितना कमा रही है। अब खुद सोचो तीन साल बाद इसको कितना देना है, अठारह परसेंट। तीन साल बाद ये आ, इसको मिलेगा कितना, 25.5%, तो कितना गेन हुआ, 7.5%। बट ये कह रही है, ये ये पूछ रहे हैं कि हर साल कितना होगा, ये तो तीन साल का है ना, तो एक साल का सिंपल 2.5%, ये इसका गेन है। 2.5% ऑफ व्हाट, 20,000। 20,000 का 2.5% कितना होता है बताओ, 500। देख लो 20,000 का 2.5%, दो जीरो से दो जीरो कटा, 200 का 2.5 से करोगे तो 500 रुपए। और अगर टोटल अर्निंग पूछी जाती तो 7.5% यानी कि 1500 हो जाता, अगर टोटल अर्निंग पूछा जाता तो। यहां पूछा है what is the value of gain per year, हर साल कितना कमा रहा है डायरेक्ट। ओके, टाइप टू देखो, if an amount is divided in two SI scheme, both have different rate and time. अब देखो दो स्कीम में लगा दिया आपने, तो क्या करेंगे, a sum of 27,000 is divided into two parts A and B. Okay, 27,000 को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, A और B। दैट और रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, 15% पर एनम है, दोनों पे 15% ही है। On A and B after two year and four year. देखो ए लगाया है, बी लगाया है, रेट ऑफ इंटरेस्ट तो 15% ही है, इस पे भी 15% ही है, लेकिन ये दो साल के लिए लगाया है और ये चार साल के लिए। तो कुल मिला के ए पे तो 30% कमाएगा ये और बी पे 60% कमाएगा। The total interest received together from A and B is, मतलब a sum of 27,000 divided into two parts A and B such that the simple interest on the rate of 15% on A after two year and four year respectively is equal. Okay, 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 sorry, sorry, sorry. मतलब ठीक है। देखो इसने क्या कहा है, 27,000 को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, ए और बी। ए को लगाया है 15% दो साल के लिए, बी को लगाया है 15% चार साल के लिए, और इस तरीके से लगाया गया है कि आफ्टर टू ईयर और फोर ईयर इंटरेस्ट सेम है। तो मैं ये कह सकता हूं कि ए का जो 30% है ना, वो बी का 60% है। ठीक है, तो अब देखो 30 से 60 कट जाएगा, 2 बचेगा, यहां से ना रेशियो आ जाएगा ए और बी का टू इज टू वन, यानी ये जो 27,000 है ना, इसको इसने टू इज टू वन में डिवाइड किया, यानी 18,000 यहां लगाया है, 9,000 यहां लगाया गया है। अब आपसे क्या पूछा है, द टोटल इंटरेस्ट रिसीव। अब बताओ टोटल इंटरेस्ट रिसीव कितना होगा, 18,000 का 30% कितना होता है, 5,400, और इससे भी तो 5,400 ही हो रहा है ना, दोनों से बराबर है। या फिर ये देख लो 9,000 का 60%, तो 5,400 5,400 कितना आ जाएगा, 10,800। ओके है, अच्छा क्वेश्चन था, बार बार आता है, Simple Interest पे भी आता है, कंपाउंड इंटरेस्ट पे भी आता है।
Half of a certain sum is lent at 20% rate of interest. देखो आधा पैसा जो है ना 20% पे लगाया गया है। Two by five of the remaining, ध्यान रखना two by five of remaining, ये रिमेनिंग है किस रेट पे, 25% पे। एंड द रिमेनिंग सम, जो रिमेनिंग आ जाएगा ना इसके बाद जो बचेगा वो लगाया है 10% पे, ठीक है। If the simple interest receive total sum for two year is 360, तीन साल दो साल बाद इसको 360 रुपए मिले हैं, तो एक साल बाद कितना मिलता, 160 रुपए, यानी एक साल में 160 रुपए कमा रहा है। आपसे पूछा बताओ प्रिंसिपल कितना है, ये लोग कितना कमा रहे हैं, 160, ठीक है, एक साल में। हम कितना कमाएंगे हमें देखना पड़ेगा। अब देखो क्या करो, एक ऐसा नंबर लो जो one by two, two by five सबको काट दे, सबको काट दे। 100 ले सकते हो आप, देख लो 100 ले लेते हैं, ठीक है, 100। अब देखो अगर मैं 100 ले लेता हूं तो ये क्या कह रहा है, हाफ, 100 का हाफ, 50 लगाया गया है 20%, तो 50 का 20% कितना होता है, 10 रुपए, ठीक है। अब टू बाई फाइव ऑफ रिमेनिंग, देखो 100 में से 50 लगा दिया गया है, 50 का टू बाई फाइव कितना होगा, 20 रुपीज ना, 20 rupees at the rate of 25%, तो 20 का 25 कितना होता है, 5 रुपीज, और रिमेनिंग कितना बचा, 30 रुपए ना, 30 रुपए लगाया है 10% के हिसाब से, तो कितना रुपए हो जाएगा, 3 रुपए। अगर आप टोटल देखोगे तो 10 5 15 3 18, 10 5 15 3 18, कोई दिक्कत? ये एक साल का है, 180 आएगा एक्चुअली, 360 का हाफ 180 होता है। देखो एक साल में कितना कमाया गया है, 18 रुपए, कब, जब 100 रुपए लगाए गए हैं। बट इन्होंने तो कुछ और ही कह रखा है, इन्होंने कहा है 180 रुपए कमाया गया है, तो बताओ ये 180 किसकी वैल्यू है, 18 की, तो 100 की कितनी आ जाएगी, कर दो सॉल्व, 1000, सिंपल। अगर 100 रुपए पे 18 रुपए कमाया है तो 180 रुपए कितने पे कमाएगा, 1000 पे, तो 180 18 की वैल्यू है, 100 की कितनी होगी, 1000। आसान था ये। सिक्स क्वेश्चन देखो क्या है, At what rate per, per uh, cent per annum with simple interest will a sum of money double in 12.5 years? ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, कितने साल में डबल हो जाएगा, कितने साल में ट्रिपल हो जाएगा। देखो डबल होने का मतलब क्या होता है, अगर आप लोगों ने फिर हेरा फेरी देखी है तो 21 दिन में डबल हो जाएगा। तो डबल होने का मतलब है कि मैं दे रहा हूं 1 रुपए, वो 21 दिन बाद मुझे 2 रुपए कमाएगा, 2 रुपए देगा। तो बताओ कितना कमाया आपने? आप बोलोगे सर मैं 2 रुपए कमा लिया, फिर मैं बोलूंगा अबे गधे ऐसे तो तेरा SSC नहीं निकलेगा, क्योंकि कमाया तो 1 रुपए ही है ना। अरे 1 रुपए आपने दिया था, वो 2 रुपए लौटा रहा है, तो 1 रुपए ही तो कमाया है ना। तो ये कह रहा है 1 रुपए ना 2 रुपए हो जाता है, एक कितना हो गया, 2 रुपए, कितना बढ़ गया, 100%। कितने साल में, 12.5 ईयर में। तो बताओ रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा, 8%। 100% इंक्रीज हुआ है 12.5 ईयर में, तो 8% हो गया।
इतना आसान है बच्चे, इसमें पता है घबराते रहते हैं, एक लाइन में आंसर आता है। सेवन देखो, what is the rate of simple interest at which a sum of money becomes 3 time of itself in 50 year. देखो 3 गुना हो गया 50 साल में, तो बताओ रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना होगा। देखो 3 गुना मतलब है 1 रुपए से 3 रुपए हो गया, बढ़ा कितना, 2 रुपए, यानी 200% बढ़ गया। कितना कमाया है, 200%। कितने साल में, 50 साल में। तो बताओ रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना होगा, 200 बटे में 50 कर दो, 4%। आसान था, बहुत आसान था, इससे आसान कुछ नहीं होता। क्वेश्चन नंबर 8 देखो, a sum of money when invested at the rate of 6.25% simple interest per annum amounts to 11 by 8 times of itself in n year. देखो 11 by 8 times का मतलब ये हुआ ना कि अगर मैंने 8 रुपए लगाए हैं तो वो 11 रुपए बन गया, 8 रुपए दिया है तो 11 रुपए बन गया, तो कितना कमाया मैंने, 3 रुपए। 8 रुपए बन गया 11 रुपए, तो कितना कमाया, 3 रुपए। कितने साल में, एन ईयर में। तो बताओ एन की वैल्यू कितनी होगी। तो देखो हमारे पास प्रिंसिपल है 8, रेट है हमारे पास 6.25%, टाइम है हमारे पास एन और इंटरेस्ट है 3। सॉल्व कर लो ना, ये कटेगा 16, ये कटेगा 2, n is equal to 6 आ जाएगा। ठीक है, पता होना चाहिए sixty, six point two five one by sixteen होता है। ओके, आई होप क्लियर होगा। आसान आसान क्वेश्चन है। टाइप 4 देखो, if rate becomes R one R two and S I increase और decrease in a certain time. अरे फालतू है ये सब, क्वेश्चन पढ़ो सब समझ में आ जाता है। ये टाइप वाइज कंसेप्ट को सीख जाओ कि कुछ भी आएगा मैं बना दूंगा। A certain sum is invested at simple interest. ये जो ये जो टाइप वाइज वगैरह है ना, ये पता है SSC के बच्चे पढ़ते हैं, बैंकिंग में नहीं पढ़ा जाता टाइप वाइज, या कैट वगैरह की तैयारी करोगे नहीं पढ़ोगे, क्लैट वाले नहीं पढ़ते, ठीक है, ये इवन रेलवे वाले भी नहीं पढ़ते यार इनकी किताबों में भी, लेकिन आप जबरदस्ती टाइप वाइज बना रखा है तो हम भी करवा देते हैं। A certain sum is invested at simple interest at X percent for 5 year. Had it been invested for X plus 5% would have been a nine to two hundred more than the earlier one. देखो ये क्या कह रहा है, एक अमाउंट है उसको ना एक्स परसेंट के हिसाब से लगाया है 5 साल के लिए। अगर interest rate x plus 5% होता ना सेम टाइम के लिए, तो वो नाइन्टी टू हंड्रेड रुपीज ज्यादा कमाता। देखो ये, ये कहने की कोशिश कर रहा है कि एक प्रिंसिपल है, तुमने इसको 5 साल के लिए लगाया है, ठीक है, तो फाइव एक्स बाई हंड्रेड हो जाएगा, ये इंटरेस्ट आएगा ना टोटल। इतना इंटरेस्ट आपने कमाया है सिंपल वाले केस में, पहले वाले केस में प्रिंसिपल को लगा दिया आपने एक्स परसेंट 5 साल के लिए, ओके। अगर आपने इसको ना, अगर आपने इसको एक्स प्लस फाइव 5 साल के लिए लगाया होता ना, तो आप यहां जितना भी कमा रहे हो ना उससे nine two five, ninety two hundred ज्यादा कमाते। यही तो कह रहा ना।
पहले इतना कमा रहे थे, अब इतना कमा रहे हैं, तो इन दोनों का डिफरेंस ये है, कह सकते हो ना। यानी कि अगर मैं प्रिंसिपल इनटू में x plus five five upon में हंड्रेड माइनस फाइव एक्स अपॉन में हंड्रेड कर दूं तो नाइन्टी टू हंड्रेड आ जाएगा। यही है ना, यही है ना। इसको सॉल्व करोगे कैलकुलेशन इक्वेशन बनता रह जाएगा और होगा नहीं। क्यों? क्योंकि देखो दो दो वेरिएबल है, एक तो पी भी है और एक तो एक्स भी है। तो क्या करें भैया, देखो सिंपल सी बात है, इसको समझना। मैं इसको रफ करता हूं। देखो इक्वेशन से तो ये नहीं बनने वाला, बहुत टफ हो जाएगा। देखो अगर मैंने सौ रुपए लगाए होते पांच साल के लिए एक्स परसेंट के हिसाब से, तो मैं कितना कमाता? फाइव एक्स, मानते हो ना ये? अगर मैं पांच साल के लिए एक्स परसेंट कमाता के लिए लगा देता तो फाइव एक्स कमाता। अगर मैं एक्स प्लस फाइव के हिसाब से पांच साल के लिए लगाता तो कितना कमाता? फाइव एक्स प्लस ट्वेंटी फाइव ना, कितना? फाइव एक्स प्लस ट्वेंटी फाइव। कुल मिला के कितना ज्यादा कमाया मैं? पच्चीस रुपए। ये लोग कितना ज्यादा कमा रहे हैं? नाइन्टी टू हंड्रेड। तो नाइन्टी टू हंड्रेड किसकी वैल्यू है? पच्चीस की। चाहिए किसकी? सौ की। कर दो सॉल्व यार, छत्तीस हजार आठ सौ। इतना आसान है, इसको जबरदस्ती इक्वेशन बनाते रहते हैं, जरूरत नहीं पड़ती, डायरेक्ट हो जाएगा, डायरेक्ट। ठीक है, एक बार और देख लेना पीछे जाके। चीजें जब बहुत आसान हो जाती है ना तो बच्चों को थोड़ा समझ में नहीं आता कि क्या हो गया, कैसे हो गया, क्यों हो गया। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन देखो। Sudhir took a loan of rupees fifteen thousand on simple interest for as many as year as the rate of interest। यानी ये कह रहा है कि जितने साल के लिए लिया गया है उतना ही रेट ऑफ इंटरेस्ट है। दस साल के लिए तो दस परसेंट, पांच साल के लिए तो पांच परसेंट। अगर इसने seven three five zero as interest pay किया है तो बताओ लोन पीरियड क्या है। तो एक तो तुम सिंपल कर सकते हो, फिफ्टीन थाउजेंड का एक्स परसेंट एक्स ईयर के लिए कितना इंटरेस्ट दे रहा है? सेवन थ्री फाइव जीरो। जीरो से जीरो कटा, ये जीरो से ये जीरो, ये जीरो से ये zero, x square is equal to fifteen उधर जाएगा तो पंद्रह चौके साठ, पंद्रह नमा एक सौ पैंतीस, एक्स स्क्वायर फोर्टी नाइन आ गया, एक्स की वैल्यू सेवन आ जाएगी। ओह सॉरी, रेट ऑफ इंटरेस्ट ना सेवन परसेंट है। एक तरीका तो ये है, बहुत सिंपल है, या फिर आप ये भी देखोगे ना कि ये इसका कितना परसेंट है, सेवन थ्री फाइव जीरो फिफ्टीन थाउजेंड का कितना परसेंट है, तो आप देखोगे फोर्टी नाइन परसेंट है। तो फोर्टी नाइन क्या है, किसी ना किसी का स्क्वायर होगा, तो जिसका स्क्वायर है वही आंसर है।
क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां देखो, a person invested a sum of 18,600। एक पर्सन है उसने 18,600 रुपए इन्वेस्ट किए हैं x परसेंट पर एनम और another sum that is twice the former at x plus two percent per annum. देखो 18,600 इसने लगाए हैं x परसेंट के हिसाब से और इसका डबल यानी 37,200 x प्लस टू परसेंट के हिसाब से। क्लियर है? और दोनों ही जो इन्वेस्टमेंट है ना वो साढ़े तीन साल के लिए है। कितने साल के लिए है? 3.5 ईयर के लिए। और इस तरीके से जो टोटल इंटरेस्ट है ना वो है 23,110 रुपीज पचास पैसे। तो बताओ रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है? Then the rate of interest per annum on the second sum x plus two की वैल्यू कितनी होगी, आपसे ये पूछा है। ठीक है, क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, बहुत आसान है, कोई टफ नहीं है। क्या कह रहा है देखो, 18,600 को x परसेंट के हिसाब से तीन साल के लिए, साढ़े तीन साल के लिए लगाया है, ओके, और 37,200 को x प्लस टू के हिसाब से साढ़े तीन साल के लिए लगाया है और इस तरीके से टोटल इंटरेस्ट कमाया है two three double one zero point five, ठीक है, तेईस हजार एक सौ दस रुपये पचास पैसे। अब इसको सॉल्व करना है। देखो सबसे पहले तो टू जीरो टू जीरो यहां से two zero two zero cancel हो जाएगा, ठीक है। अब देखो जो कॉमन आ रहा है one eighty six into three point five, ये कॉमन आ रहा है, यहां बच जाएगा x, यहां पर देखो जब इसमें से 186 कॉमन लोगे तो 2 आ जाएगा, यहां बच जाएगा टू एक्स प्लस फोर, ठीक है, two x plus four is equal to two three one one zero point five, ठीक है। अब एक काम करते हैं, थ्री पॉइंट फाइव को नीचे लेके आते हैं, ठीक है। अभी मैंने सिर्फ थ्री पॉइंट फाइव लेकर आया हूं, ठीक है। अब इसको सॉल्व करें तो ये कटेगा ही कटेगा, पांच से कट करते हैं पहले, पांच चौके बीस, तीस, पांच दूनी दस, एक सात, फिर सात से कट करते हैं, सेवन सिक्स फोर्टी टू, सात छः बयालीस, सात तिया इक्कीस, सिक्स सिक्स जीरो थ्री, ओके, ये कट गया। अब ये देखो क्या आ रहा है, three x plus four is equal to six six zero three upon में वन एटी सिक्स, ये भी कटेगा, तीन से कट करना है पहले, तीन दूनी छः, तीन दूनी छः, तीन, तीन छः अठारह, तीन दूनी छः, इकतीस से कट रहा है क्या ये, क्योंकि कटना चाहिए, इकतीस आ आ आ आ इकतीस एक एक सौ छियासी, नहीं इकतीस सतह दो सौ सत्रह एक, सेवेंटी वन अपॉन में टू आ जाएगा, ठीक है। ये कट रहा है, थर्टी वन से कट रहा है, ठीक है, ये कटेगा ही कटेगा, ध्यान रखना। अब देखो Three x plus four is equal to seventy one upon में टू, सेवेंटी वन अपॉन में टू को कह सकते हो आप सत्रह पॉइंट पिछहत्तर, ठीक है, थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, सॉरी मैंने चार से काट दिया इसको। Three x is equal to, ये फोर उधर गया तो thirty one point five, x is equal to three divide में आ जाएगा तो टेन पॉइंट फाइव, ठीक है। ये x की वैल्यू आई है, बट आपसे पूछा गया है, आपसे पूछा है सेकंड इन्वेस्टमेंट यानी x प्लस टू, तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव आ जाएगा। ये इसका आंसर है। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ही ज्यादा प्यारा क्वेश्चन है। आई होप क्लियर होगा। अगला क्वेश्चन देखो, twelfth, a sum of 15,600 is invested partly at 7% per annum and the remaining at 9% per annum. देखो 15,600 को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, ए और बी। पहला पार्ट 7%, दूसरा पार्ट 9%। जो total interest at the end of three year है ना, वो 3738 है। ये तीन साल में है, तो एक साल में कितना होगा? तीन एकम तीन, तीन दूनी छह, तीन चौके बारह, तीन छह अठारह। ये एक साल का है, ट्वेल्व फोर्टी सिक्स एक साल का है। एक साल में कितना कमा रहा है? ट्वेल्व फोर्टी सिक्स है। Okay, how much money was invested by seven percent? आपसे पूछा बताओ सेवन परसेंट पे कितना कमाया गया है। ओके, सबसे पहले तो ये देखो, इसने दो पार्ट किया, ए और बी। ए का सात परसेंट और बी का नौ परसेंट किसके इक्वल होगा? बारह सौ छियालीस के इक्वल होगा। आपसे पूछा है सेवन परसेंट यानी ए की वैल्यू कितनी है, तो ए को ए ही मानते हैं, ए का सेवन परसेंट और फिफ्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड माइनस ए, दूसरा सम तो यही होगा ना, fifteen thousand six hundred minus A का नाइन परसेंट किसके इक्वल है? वन टू फोर सिक्स के इक्वल है। ठीक है, आप देखो तीन से मल्टीप्लाई करते बाद में डिवाइड होके वही आ जाता है, इसीलिए मैं हमेशा एक साल का निकाल देता हूं। अब देखो कुछ कॉमन आ रहा है क्या दोनों में? मुझे तो लग रहा है सिर्फ वन बाय हंड्रेड ही कॉमन आ रहा है, तो हंड्रेड को उधर लिख चले जाते हैं। तो सेवन ए प्लस में fifteen thousand seven hundred into में nine minus nine A is equal to twelve four six double zero. ठीक है, now seven A minus nine A minus two A is equal to twelve one two four six zero zero minus fifteen thousand six hundred into में नाइन। अब एक तो देखो दोनों में हंड्रेड कॉमन है, ले लिया, और कुछ कॉमन आ रहा है, छः चार दस तो बारह एक तेरह, और तो कुछ कॉमन लग नहीं रहा मुझे। तो twelve forty six minus one fifty six into में नाइन कितना होता है, पंद्रह सौ साठ माइनस एक सौ छप्पन।
चौदह सौ चार, fourteen zero four minus two A, okay, तो minus two A is equal to hundred into में बारह सौ, चौदह सौ चार, एक सौ चौवन, एक सौ अंठावन, वन फिफ्टी एट, माइनस में आएगा तो माइनस से माइनस काट दिया। ए इज इक्वल टू दो से कट करो, दो सत्ता चौदह, दो ने अठारह और हंड्रेड, सेवेंटी नाइन हंड्रेड आ जाएगा। थोड़ा सा कैलकुलेशन था और कुछ नहीं है इस क्वेश्चन में। ओके, पहला पार्ट ए है, दूसरा पार्ट बी है। बी है पंद्रह हजार छह सौ माइनस ए, यानी जो पैसा इसमें से हट जाएगा उसमें बचेगा, ठीक है, मतलब आइदर इधर आएगा या उधर आएगा, तो दोनों का सम हमेशा फिफ्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड ही रहेगा। तो इस तरीके से आप ए की वैल्यू सेवेंटी नाइन हंड्रेड निकाल दोगे। अच्छा क्वेश्चन था ये भी। थर्टीन देखो, some part of an amount of seventeen thousand five hundred was lent at the rate of twenty four percent and the remaining part at the rate of ten percent. Same question है, दो पार्ट है, एक चौबीस और एक दस। After five year only total interest is thirteen thousand three hundred receive. देखो तेरह हजार तीन सौ रुपए ये पांच साल बाद आया है, तो एक साल में कितना आया है टू सिक्स सिक्स जीरो। ओके, आपसे पूछा what is the ratio of the amount lent on twenty four percent and ten percent. आपसे पूछा रेशियो बताने के लिए, सिर्फ रेशियो पूछा है और कुछ नहीं, ठीक है। तो आप आइदर आपके पास दो ऑप्शन है, ए और बी, दोनों कर लो। देखो कैसे, आफ्टर फाइव ईयर, वैसे तो इसको ऐसे कर सकते थे कि अगर मैं पूरा पैसा ही टोटल ये जो थर्टीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड है या फिर टू सिक्स सिक्स जीरो है, ये one seventy seventeen thousand five hundred का कितना परसेंट है? दो जीरो से दो जीरो कटा, पाँच से कट करो तो पचम पच्चीस, पाँच दिया पंद्रह, पैंतीस। अब पैंतीस से तो ये कट नहीं रहा, ठीक है। तो इस तरीके से तो रेशियो निकालना थोड़ा सा टफ हो जाएगा। ओके, तो एक काम करते हैं, हम अपने बेसिक से ही करते हैं क्योंकि इसमें ना ज़्यादा टाइम लग रहा है, ठीक है। पाँच साल बाद तेरह हज़ार तीन सौ है, ठीक है। अब देखो सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो ए का ट्वेंटी फोर परसेंट प्लस में सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड माइनस ए, दूसरा पार्ट हमारा ये हो जाएगा। देखो ये है पहला पार्ट, ये है हमारा दूसरा पार्ट, इसका कितना परसेंट है ten percent is equal to thirteen thousand three hundred का टू सिक्स सिक्स जीरो, यही आया था ना जब हमने इसको पाँच से डिवाइड किया था, तो पाँच दूनी दस, पाँच एक तीस, हाँ ठीक है ये था। ओके नाउ अभी देखते हैं क्या कर सकते हैं अपन।
हंड्रेड को उधर लिख चले जाते हैं, ट्वेंटी फोर ए प्लस में सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड एक zero minus ten A is equal to two six six zero zero zero. ठीक है, ये हंड्रेड कॉमन लेके उधर लेके चले गए और टेन को अंदर लेके आ गया। ठीक है, अब देखो इसमें से घटाओगे fourteen A is equal to, ये उधर गया तो सत्रह हजार, एक लाख पिछहत्तर हजार कम करो इसमें से, तो जीरो जीरो जीरो, छः में से पाँच गया एक, सोलह में से सात गए नौ, नाइन्टी वन हंड्रेड आ जाएगा। तो ए आ जाएगा आपका चौदह छः चौरासी, चौदह पंचा सत्तर, सिक्सटी फाइव हंड्रेड। ए आ गया सिक्सटी फाइव हंड्रेड। बताओ अगर ए सिक्सटी फाइव हंड्रेड है तो बी कितना आ जाएगा, ग्यारह हजार। ठीक है, दो जीरो से दो जीरो, पाँच से कट गया तेरह, बाईस, थर्टीन रेशियो ट्वेंटी टू, ये इसका आंसर है। ओके, थोड़ा सा कैलकुलेशन होता है इन क्वेश्चनों में और कुछ नहीं है। क्वेश्चन इजी है, क्वेश्चंस में आप नहीं कह सकते क्वेश्चन टफ है, क्वेश्चन इजी है। आगे देखो, जब डिफरेंस गिवन हो तब क्या करते हैं, क्या कह रहा है देखो, the difference between simple interest on a certain sum at the annual rate of eight percent for five year and six year is twenty six. तो बताओ सम कितना है। तो ऐसे क्वेश्चन में ना हमेशा प्रिंसिपल को हंड्रेड मान लो। अगर मैंने प्रिंसिपल हंड्रेड मान लिया तो पहले वाले केस में आठ परसेंट पांच साल के लिए कितना हो गया, चालीस रुपए, और दूसरे वाले केस में क्या कह रहा है, छह साल के लिए आठ परसेंट, यानी कितना हो गया फोर्टी एट रुपीज। तो डिफरेंस कितना आ रहा है, आठ रुपए ना, ये तो हम कह रहे हैं ना, इनके अकॉर्डिंग डिफरेंस आ रहा है ट्वेंटी सिक्स, तो ट्वेंटी सिक्स वैल्यू है आठ की, तो बताओ सौ की कितनी होगी। आठ से कट करोगे इसको, चार से कट करो, पच्चीस दो तेरह, पच्चीस को तेरह से करोगे तो छह सौ पचास का हाफ कितना होता है, तीन सौ पच्चीस, ये आ जाएगा। ठीक है, यही कह रहा है the difference between simple interest on a certain sum eight percent for five year and six year, यानी एक साल का इंटरेस्ट छब्बीस है। ओके, आठ परसेंट के हिसाब से एक साल में छब्बीस रुपए कमा रहे हैं, तो वो प्रिंसिपल कितना होगा, थ्री ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। देखो टाइप सेवन, जब डिफरेंस हो तो उस तरीके से करना है। क्वेश्चन आता है बार बार। A certain sum of money amounts to nine seven six six in three year. Amounts to मतलब होता है प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट, ठीक है, ये प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट है तीन साल बाद, और रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, R percent, and to ten thousand eight hundred forty nine in four point five year at the same rate of simple interest. तो बताओ आर की वैल्यू कितनी होगी। देखो भैया, ये रहा प्रिंसिपल, तीन साल बीते और ये बन गया नौ हजार सात सौ छियासठ, साढ़े चार साल बीते और ये अमाउंट हो गया टेन थाउजेंड एट हंड्रेड फोर्टी nine, यही है ना। अब आप एक बात बताओ, तीन साल में इतना था और साढ़े चार साल में इतना है, तो ये वन पॉइंट फाइव ईयर में कितना बढ़ा है, ये तो कर सकते हो ना। नौ में से छह गए तीन, चौदह में से छह गए आठ, सात में से सात गए जीरो, दस में से नौ गए एक, यानी कितना बढ़ गया 1083 1.5 ईयर में। कितना बढ़ा है 1083 1.5 ईयर में। एक बात बताओ, 9766 जो है ना वो तीन साल में बढ़ा है, यानी एक्चुअली में ये प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट है, और इंटरेस्ट जो डेढ़ साल का है ना वो ये है, तो तीन साल का कितना होगा 2163। ठीक है, इसमें से घटा दो, छह में से छह गए जीरो, छह में से छह गए फिर जीरो, सात में से एक गया छह, नौ में से दे गए दो गया तो सात, यानी प्रिंसिपल तो आ गया हमारा 7600। प्रिंसिपल कितना है 7600। आपने बस ये देखा कि तीन साल बाद इतना हुआ, साढ़े चार साल बाद उतना हुआ, तो डेढ़ साल में कितना बढ़ा है 1083, तो तीन साल में कितना बढ़ा होगा 2166, तो प्रिंसिपल कितना आया 7600। अब देखो प्रिंसिपल दे रखा है और अमाउंट भी दे रखा है, इंटरेस्ट भी दे रखा है। देखो 1083 डेढ़ साल में बढ़ा है, तो 7600 का कितना परसेंट है पहले तो ये देख लो, उसको 1.5 से डिवाइड कर देना, ठीक है, जो भी आएगा 1.5 से डिवाइड कर देना। छिहत्तर एकम छिहत्तर, चौबीस आठ बत्तीस, उप्स ऐसे नहीं निकलेगा। 1083 is equal to 7600 का आर परसेंट डेढ़ साल के लिए, ठीक है। अब देखो दो जीरो से दो जीरो कटा, डेढ़ को लिख दिया हमने थ्री अपॉन में टू, आठ तीन तीन से कटा तीन तिया नौ, दो से कट करो अड़तीस, तीन से कट गया तीन तिया नौ, तीन से कटा रहा इकसठ, तो R is equal to three sixty one upon में थर्टी एट, उन्नीस से करो नाइनटीन अपॉन में टू, नाइन पॉइंट फाइव है आंसर। ठीक है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन था, लेकिन देख रहे हो आप कितना प्यार से हो जाएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर 16, 17, क्वेश्चन नंबर 16 देखो क्या कह रहा है। A certain sum amounts to 7485 after 3 year and to 9960 after 8 year। देखो ये रहा प्रिंसिपल, तीन साल में कितना बढ़ा 7485 और आठ साल में कितना बढ़ा 9960। तो अब देखो ये जो चेंज हुआ है, ये जो बढ़ा है, ये तो पांच साल में ही हुआ है ना, और कितना चेंज हुआ है देखो, दस में से पांच गए पांच, पंद्रह में से आठ गए सात, आठ में से चार गए चार, नौ में से सात गए दो, टू फोर सेवन फाइव बढ़ गया है पांच साल में। टू फोर सेवन फाइव कितना बढ़ा है पांच साल में, तो एक साल में कितना बढ़ा होगा देखो, पांच से डिवाइड कर दो, पाँच चौके बीस, पाँच नंबर पैंतालीस, यानी एक साल में ये 495 बढ़ रहा है। एक साल में कितना बढ़ रहा है? 495। क्या पूछा है आगे देखो, on simple interest what will be the amount of the same sum after seven year at double the earlier rate of interest. आपसे पूछा ये बताओ सात साल बाद अगर मैं रेट को डबल कर दूं, देखो एक साल में कमाया गया है 494, सॉरी 495, तो पहले तो तीन साल में कितना कमाया गया होगा, 1500 में से 15 घटा दो, चौदह सौ पिचासी, यानी प्रिंसिपल आ गया आपका 6000 रुपए, प्रिंसिपल 6000 आ गया। अब चाहो तो पहले रेट निकाल दो, बट रेट की जरूरत है नहीं। देखो क्यों, ये कह रहा है सात साल के लिए, तो एक साल में अगर 495 है तो सात साल में इतना कमाएगा। बट ये कह रहा है इंटरेस्ट भी डबल कर दिया, अरे तो कोई दिक्कत नहीं है, इसको डबल कर दो, ठीक है। तो यह आ जाएगा 990 इंटू में सात, तिरसठ छह उनहत्तर सौ तीस, सात हजार में से सत्तर घटा दो, six nine three zero add कर दो इंटरेस्ट, बारह हजार नौ सौ तीस, ये राइट आपका आंसर, ठीक है। आप चाहो तो पहले इंटरेस्ट निकाल के भी कर सकते हो, बट इंटरेस्ट निकालना बेवकूफी होगी, आपसे इंटरेस्ट पूछा नहीं है। देखो सत्रहवां क्वेश्चन सेम है, a certain sum of money amounts to 12672 after 4 year and 15744 after 8 year at the same simple interest per annum. What will be the simple interest on the same sum 3.5 year at 10% per annum? देखो यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट चेंज कर दिया है और 3 1 बाई 3 ईयर है, ध्यान रखना 3 1 बाई 3 ईयर है, ये भी ध्यान रखना आपको। आगे देखो ये रहा प्रिंसिपल, चार साल बाद कितना हो गया वो बारह हजार छह सौ बहत्तर, twelve thousand six hundred seventy two, और एट ईयर बाद कितना हो गया फिफ्टीन सेवन फोर फोर। कितना बढ़ा भैया इन चार साल में, देख लो, चार में से दो गए दो, चौदह में से सात गए सात, छह में से छह गए जीरो, पांच में से दो गए तीन, तीन हजार बहत्तर चार साल में बढ़ा है। ओके, तो इस चार साल में भी तो तीन हजार बहत्तर ही बढ़ा होगा, घटा दो इसमें से, बारह में से तीन गए नौ, नाइन्टी सिक्स हंड्रेड। ये क्या है, ये प्रिंसिपल आ गया, ठीक है, ये प्रिंसिपल आ गया। अब चाहो तो आप रेट ऑफ इंटरेस्ट भी निकाल सकते हो, चार से डिवाइड कर दो, एक साल का इतना इंटरेस्ट है, बट जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि हमसे पूछा है थ्री वन बाई थ्री ईयर के लिए टेन परसेंट में बताओ कितना इंटरेस्ट होगा। तो देखो नाइन्टी सिक्स हंड्रेड का टेन परसेंट और कितने साल के लिए थ्री वन बाई थ्री यानी टेन बाई थ्री के लिए, तो देखो टेन टेन हंड्रेड, तीन से कट कर दो थर्टी टू हंड्रेड रुपीज, ये इसका आंसर हो जाएगा। और ये बहुत ही प्यारे हैं, बहुत इजीली करवा दिया है मैंने, इसमें ना आपको ज्यादा कैलकुलेशन वगैरह के चक्कर में पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बहुत इजीली कर लोगे। क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं। देखो 18 क्वेश्चन क्या कह रहा है, a person invested a total sum of 15,500 in three different schemes. एक आदमी ने 15,500 रुपए तीन अलग अलग स्कीम्स में इन्वेस्ट किए हैं, ध्यान रखना 15,500। और जो एनुअल रेट ऑफ इंटरेस्ट है ना वो है 4%, 6% और 10%। At the end of one year he got same interest in all the three scheme. What is the sum invested at the rate of 6%? देखो क्या हुआ, इसने ना 15,500 को 15,500 को तीन रेशियो में तीन अलग अलग भाग में डिवाइड किया है और उसको लगा दिया। पहले वाले को लगाया है 4%, दूसरे वाले को 6% और तीसरे वाले को 10% पे। और तीनों पे ना एक साल के बाद सेम Simple Interest हुआ, तो इस पे कितना मिलेगा? ए का 4%, इस पे कितना मिलेगा? बी का 6% और इस पे कितना मिलेगा? सी का 10%। क्लियर है? So what I can say कि परसेंट से परसेंट कट जाएगा, 4a, 6b और 10c बराबर है। तो यहां से आप क्या कर सकते हो, रेशियो निकाल सकते हो। कैसे करते थे देखो, 2a is equal to 3b is equal to 5c। अब देखो 5, 3 और 2, एलसीएम लिया 30, सबको 30 बनाओ तो ए की वैल्यू 15 आ जाएगी, बी की वैल्यू 10 आ जाएगी और सी की वैल्यू 6 आ जाएगी। यानी ए, बी और सी का रेशियो हमने निकाल दिया, लेकिन एक्चुअली में कितना है, 15,500 है। हमने क्या रेशियो निकाला है, 15, 10 और 6, 15, 10, 25 और 6 31। ये किसकी वैल्यू है, 31 की। किसकी वैल्यू चाहिए आपसे पूछा, what is the sum invested at the rate of 6%। 6% पे कौन सा है, बी, यानी हमसे पूछिए 10 की वैल्यू कर दो, 31 5 जा 500 पे जीरो लगाना पे 5000 आ जाता है, तो 18th का सी आंसर है। क्वेश्चन नंबर 19 देखना क्या है, A man invest an amount of 1,05,750 at simple interest in the name of his son. बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। देखो एक आदमी ने ना एक लाख पांच हजार सात सौ पचास रुपए, one lakh five thousand seven hundred fifty rupees simple interest लगाया है, Simple Interest पे लगा दिया है अपने बेटे, डॉटर और वाइफ के नाम पे, और इस तरीके से लगाया है कि he get the same interest after 3 year, 4 year and 5 year at the rate of 5% per annum. ठीक है, देखो सबसे पहले इसने क्या किया है, एक लाख पांच हजार सात सौ पचास को तीन भाग में डिवाइड किया गया है, ए बी सी। ए मान लो बेटा है, बी मान लो डॉटर है और सी मान लो वाइफ है। और इस तरीके से लगाया है कि तीन साल बाद, चार साल बाद और पांच साल बाद फाइव परसेंट के हिसाब से जो इंटरेस्ट मिले ना, इंटरेस्ट वो सेम मिले। ध्यान रखना है क्या कह रहा है, at simple interest in the name of his son, daughter and his wife in such a way that they get the same interest. Interest की बात हो रही है, अमाउंट की बात नहीं हो रही है। इनको बराबर पैसे नहीं मिल रहे, इंटरेस्ट सेम मिल रहा है। अब एक बात बताओ, बेटे को तीन साल के लिए पांच परसेंट यानी ए का पंद्रह परसेंट, बी का चार साल के लिए पांच परसेंट यानी बी का बीस परसेंट, और सी का पांच साल के लिए पांच परसेंट। इंटरेस्ट रेट सब में सेम है तो सी का पच्चीस परसेंट बराबर है ना, ये बराबर है, सेम वही क्वेश्चन आ गया ना। देखो three A is equal to four B is equal to five C, पांच सब में कॉमन है, percentage से percentage कट जाएगा। अब देखो तीन चार और पांच एलसीएम लोगे सिक्सटी आएगा, सबको सिक्सटी बना दो, ए की वैल्यू ट्वेंटी, बी की वैल्यू फिफ्टीन, सी की वैल्यू ट्वेल्व। तो ये हमने ए बी और सी की रेशियो, ए ए बी और सी का रेशियो निकाल दिया। बट एक्चुअली में कितना दे रखा था, एक लाख पांच हजार सात सौ पचास। ये किसकी वैल्यू है, बीस पंद्रह पैंतीस बारह सैंतालीस की, फोर्टी सेवन की। चाहिए किसकी, आपसे पूछा है वाइफ का बताओ, तो वाइफ तो सी है, यानी हमें ट्वेल्व की वैल्यू पूछी है। इसको सॉल्व कर दोगे आ जाएगा आंसर। देखो कैसे, सैंतालीस दूनी चौरानवे, चौरानवे फोर्टी सेवन फाइव जा पैंतीस हो जाता है, ठीक है। तो ये कट गया, two two five zero into twelve कर दो, बारह को दो सौ करोगे चौबीस हजार, तीन सत्ताईस हजार आ जाएगा, ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। जब टू टू फाइव जीरो को ट्वेल्व से करोगे तो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड आ जाएगा, ठीक है। कैलकुलेशन ऐसे ही होती है, ओके। कल आप लोगों के लिए ना, आ, कल नहीं परसों सैटरडे को अनाउंसमेंट हो जाएगा prime time three point O batch के लिए। तो जो बच्चे भी दो हज़ार पच्चीस की तैयारी कर रहे हैं, चौबीस के लिए नहीं पच्चीस के लिए, जो बच्चे भी पच्चीस के लिए तैयारी कर रहे हैं वो ज्वाइन कर लेना, बहुत फायदेमंद होगा आप लोगों के लिए, बहुत ज़्यादा फायदेमंद। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखो क्या है, Ramu took a loan of two thousand from a bank, after five year he paid twenty five hundred to the bank to repay it, find the annual interest. देखो इंटरेस्ट रेट आएगा, हाँ रामू ने दो हजार रुपए लिए, पांच साल बाद पच्चीस सौ रुपए दे दिया, यानी पांच साल में कितना पैसा एक्स्ट्रा दिया है, पांच सौ रुपए एज अ इंटरेस्ट। कितने साल में, पांच साल में। तो हर रोज कितना दे रहा था, हर साल कितना पैसा दे रहा था वो इंटरेस्ट, सौ रुपए ना, तो सौ दो हजार का कितना परसेंट है, कर लो फाइव परसेंट। जबरदस्ती टफ नहीं बनाना, जो क्वेश्चन टफ नहीं है उसको ज्यादा भाव नहीं देते, ठीक है। दो पैसे का क्वेश्चन, ऐसे हो दो पैसे का क्वेश्चन, इसको मैं इतनी इज्जत दूंगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीसवां देखो, The amount received in 3.5 year at a certain annual percentage rate at simple interest on a sum of 15,500 is this.
What will be the simple interest to the nearest rupees receive at the same amount at the same rate in 6 year? देखो एक आदमी ने ना, एक आदमी ने 15,500 रुपए लगाए, समझना, 15,500 रुपए लगाए और साढ़े तीन साल बाद उसको मिले 19,189 रुपीस। तो आपसे पूछा है कि ये बताओ 6 साल में उसे कितना इंटरेस्ट मिलेगा, 6 साल में कितना इंटरेस्ट मिलेगा। What will be the simple interest to the nearest rupees received on the same amount at the same rate, यानी रेट भी सेम है, सेम है, नियरेस्ट अमाउंट मतलब पॉइंट में आने वाला है, बट अपन क्या क्या है, पॉइंट हटा देंगे। अब देखो 15,500 लगाया है, मिल रहा है 19,189, तो कितना कमाया इसने साढ़े तीन साल में, 9 8, 11 में से 5 गए 6, 8 में से 5 गए 3, 3,689 रुपए, 3689। ये कितने साल में कमाया है, साढ़े तीन साल में। बताओ 6 साल में कितना कमाएगा। देखो इतना आसान है क्वेश्चन, बच्चे इसको टफ बना देते हैं। कहां से टफ, देखो कितना आसान है, 3689 साढ़े तीन साल में कमाए तो 6 साल में कितना कमाएगा, 12 7, सात पचे पैंतीस, अट्ठारह, सात दूनी चौदह, सात सते उनचास, कट गया ये भी। 527 छह हजार, बारह को पांच सौ से किया तो छह हजार दो सौ चालीस और चौरासी, दो सौ चालीस और चौरासी कितना होता है, तीन सौ चौबीस। आ, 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 कुछ तो गड़बड़ है बिडू। साढ़े तीन साल में इतना कमाया है तो छह साल में कितना कमाएगा। यहाँ सारे अमाउंट ही इतना ज़्यादा दे रखा है, हमने घटाने में गलती तो नहीं कर दी। इकतीस पाँच छत्तीस सौ नवासी, इसका ना आंसर में कुछ गड़बड़ है, क्योंकि इतना ज़्यादा नहीं होगा यार, मतलब 7,000 तो जा ही नहीं सकता, ठीक है, इतना नहीं जा सकता। तो इसका आंसर है बारह इंटू पाँच छः हजार, बारह दूनी दो सौ चालीस और चौरासी, ठीक है, जैसे मैंने बताया था 6324, ये इसका आंसर होना चाहिए यार। एक बार फिर से देख लेते हैं। The amount received in 3.5 year at a certain annual percentage rate of simple interest on a sum of 15,500 is 19,189. अगर मैं इसमें से घटाता हूं सोलह तीन पैंतीस सौ छत्तीस सौ नवासी, ये भी ठीक है, ये साढ़े तीन साल में है। What will be the simple interest to the nearest rupees received on the same amount at the same rate in 6 year? ठीक है, ये इसका आंसर है 6324, प्लीज करेक्ट कर लेना, ठीक है।
इसको 6324 इसका आंसर आएगा। ओके, और अगर लग रहा है कि मैंने कुछ इधर उधर करवा दिया, हो सकता है प्लस माइनस में, तो कमेंट कर देना। इसका आंसर यही है 497.7, 4977.7, ठीक है। बुक में आ, यही क्वेश्चन है, लेकिन SSC में जब पूछा गया था तो वो साढ़े सात साल था, तो हो सकता है क्वेश्चंस फिर बल, अलग बन गया, लेकिन अभी के हिसाब से यही इसका आंसर है, ठीक है। आप कंसेप्ट पे ध्यान देना, क्वेश्चंस गलत वलत होते भी हैं तो ज्यादा ध्यान मत देना। बहुत बच्चे क्या करते हैं, अभी थोड़े दिन की बात है, लास्ट वीक, लास्ट से लास्ट वीक ना आरबी का जो लाइव मॉक होता है ना वो थोड़ा टफ था, तो एक बच्चा मैसेज करता है कि सर ये लोग शो ऑफ करते हैं, जबरदस्ती टफ बना देते हैं, और इनकी जो क्लास है वो किसी भी टीचर के नोट से नहीं आया है। ओके, तो मैं आज के बाद ये मॉक दूंगा ही नहीं। मैं सोचूं यार कैसी बात कर रहे हैं, मतलब कैसी बेवकूफ़ों वाली बातें हैं। अगर टफ पेपर आ रहा है तो तुम पेपर देना छोड़ दोगे तो तुम्हारी नौकरी भी नहीं लगेगी। और मान लो टीचर का पढ़ाया हुआ ही एग्जाम में आए, जरूरी थोड़ी ना है यार। कंसेप्ट सारे टीचरों ने पढ़ाया है, वो मॉक मैंने ही करवाया है, वो मॉक मैंने भी करवाया है, सारे मॉक सारे क्वेश्चंस मैंने करवा रखे हैं अपने Prime Time 2.0 में, ठीक है। तो आप यूं कह सकते हो मेरे Prime Time 2.0 के टफेस्ट टफेस्ट क्वेश्चन उसमें दे रखा है। इसका मतलब ये थोड़ी ना कि करवाया नहीं है। ओके, तो ये सब मत सोचा करो कि पेपर टफ है तो ये हो गया, कोई बुक में दो गलती हो गई तो तुम लोगों को लगता है बुक गलत है। अरे SSC गलत करता है, SSC हर शिफ्ट में एक से दो क्वेश्चन गलत करता है। अब देख लो, तो SSC गलती कर सकता है जबकि इतना बड़ा वो है, तो हम लोग तो फिर भी छोटे हैं। A sum of 50,000 is lent partly at 4% and remaining at 5% per annum. If the yearly simple interest on the average is 4.6%, देखो आधे को लग, थोड़े को लगाया 5%, थोड़े को लगाया 4 साल और 4%, और कंबाइंड कितना आ रहा है 4.6, तो एलिगेशन लगा दो 0.6 0.4, क्या रेशियो आ जाएगा 3:2। ओके, तो कर दो 50,000 को 3:2 में, तो 30,000 और 20,000, तो 20,000 और 30,000 आंसर है, ध्यान रखना, ना कि 30,000 और 20,000, क्योंकि 4 पहले दे रखा था 5 बाद में, तो आसान क्वेश्चन था। The rate of interest on a sum of money is 8% per annum for the first 3 year. देखो 8% मिलेगा 3 साल तक के लिए, 10% मिलेगा अगले 4 साल के लिए, और 16% मिलेगा आगे के सभी टाइम के लिए। ओके, ये दे रखा है, ठीक है। If a person gets 11340 as a simple interest after 10 year, 11340 as simple interest, तो बताओ कि उसने कितना पैसा लगाया था, ठीक है। उसको 10 साल बाद इतने मिले हैं। सोचो मेरे पास 100 रुपए है, मैंने 10 साल के लिए लगाया, तो देखो 3 साल के लिए मुझे 8% के हिसाब से 24 रुपए मिलेंगे, अगले 4 साल 10% के हिसाब से 40 रुपए मिलेंगे। अब 10 साल की बात हो रही है तो 4 3 4 7, 7 के बाद 3 साल 16 के हिसाब से मिलेगा, यानी 48। तो मुझे कितना मिला टोटल 48 40 88, 88 और 24 112, यानी मैंने लगाए थे 100 रुपए, मिला 112। तो ये 11340 किसकी वैल्यू है 112 की, चाहिए किसकी 100 की। कर दो सॉल्व।
एक सौ बारह एकम एक सौ बारह, बाईस, एक सौ बारह, अ, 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 एक चार जीरो, फिर एक सौ बारह एकम एक सौ बारह, फिर अड़तीस अट्ठाईस, वन वन समथिंग आ रहा है। देखो यहाँ पे जैसे वन वन आ गया तो एक ही ऑप्शन है, तो वन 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 फाइव जीरो आ सकता है, ठीक है आंसर। ओके, अप्रॉक्स में आ रहा है वन वन फाइव जीरो। बाकी इसको कट करके भी चाहो तो कर सकते हो, इतना भी टफ नहीं है ये, ठीक है। एक सौ बारह एकम एक सौ बारह, एक चार जीरो, एक सौ बारह एकम एक सौ गया बारह, फिर बचा कितना अट्ठाईस, टू एट जीरो, ठीक है। यहाँ से ये वाला जीरो उठाया अभी मैंने, तो दो से करोगे ग्यारह हजार समथिंग आ रहा है यार, लेकिन ग्यारह हजार एक सौ पचास नहीं आ रहा, बट अप्रॉक्स में यही आएगा, ठीक है, अप्रॉक्स में लेके चलना है, यही आएगा, ठीक है। उफ, ऐसे क्वेश्चंस में तो सीधा आंसर आना चाहिए था यार। One one three one one three four zero value है एक सौ बारह की, तो सौ की कितनी होगी? इसको इजी करते हैं। ये पच्चीस की वैल्यू है, ये अट्ठाईस की वैल्यू है। सात से कट रहा है क्या ये? चार से तो कट रहा है, चार दूनी आठ, चार अठे बत्तीस, एक चौदह, चार तिया बारह, चार पंचे बीस, सात। अब कट करते हैं इसको सात से, सात चौके अट्ठाईस, सात पचे पैंतीस, चार सौ पाँच इंटू पच्चीस, ठीक है, दस हजार एक सौ पच्चीस, सॉरी। ओके, गलती यहाँ पे क्या हो रही थी ना, जब मैं एक सौ बारह को एक सौ बारह से कर लिया एक चार और दो नंबर्स उठा लिए मैंने बिना जीरो लगाए हुए, ठीक है, तो देखो डिवीजन की गलती थी, ठीक है। Ten thousand one hundred twenty five इसका आंसर है। नंबर ट्वेंटी फिफ्थ देखते हैं। देखो Simple Interest में ना जो टफेस्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है ना वो ये है, इससे ज्यादा नहीं। एक बार वीडियो को रोको और देखो आपसे बन रहा है या नहीं बन रहा, अगर बन रहा है तो बताओ आंसर क्या है, ओके, फिर मैं करवाता हूँ, ठीक है। ठीक है, आई होप आप लोगों ने कर लिया होगा, इंटरेस्ट कमेंट भी कर दिया होगा। अब क्वेश्चन देखो क्या है। A certain sum is lent at a certain rate of simple interest for two year. एक सर्टेन सम है, उसको दो साल के लिए हमने लगा दिया है, ठीक है, कुछ रेट पे। अब ये कह रहा है कि अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट थ्री तीन परसेंट ज्यादा हो जाए तीन साल के लिए तो इंटरेस्ट ना सेवेंटी टू रुपीज ज्यादा होगा, ठीक है, सेवेंटी टू रुपीज ज्यादा होगा। अगर इतना बोला होता तो हम कुछ क्वेश्चन सॉल्व कर चुके होते, बट आगे भी है। देखो क्या कह रहा है, if the amount is eighty times the rate of interest, जो अमाउंट है ना वो रेट ऑफ इंटरेस्ट से एटी टाइम्स ज्यादा है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने रेट को एक्स माना है तो प्रिंसिपल कितना आ जाएगा एटी एक्स। यहाँ पे सम मान के चलना, अमाउंट मत मानना। तो प्रिंसिपल कितना है एटी एक्स है। तो देखो यहाँ दो केस दे रखा था, पहले केस में तो सिंपल दे रखा था, पहले वाले केस में एटी एक्स को दो साल के लिए एक्स परसेंट पे लगाया जाता है, तो इतना इंटरेस्ट मिलेगा। दूसरे वाले केस में 80x को x प्लस थ्री परसेंट के हिसाब से तीन साल के लिए लगाया गया है। ऐसा ही है ना, पहले केस में दो साल के लिए x परसेंट और दूसरे वाले केस में x प्लस थ्री परसेंट के हिसाब से तीन साल के लिए, और इन दोनों का डिफरेंस दे रखा है 72। ठीक है, so what I can say, obviously बात है ये ज्यादा होगा, इसमें से ये घटाओ तो सबसे पहले कॉमन क्या आ रहा है, 80x अपॉन में 100 कॉमन आ रहा है, तो यहां बचेगा x plus three into three यानी थ्री एक्स प्लस नाइन, और यहां जब 80x बाई हंड्रेड कॉमन ले लोगे तो सिर्फ टू एक्स बचेगा, और ये किसके इक्वल है, 72 के इक्वल है। ठीक है, मतलब इसको छुई मुई मत बना के रखना कि एक एक स्टेप करते रह गए। दस से बीस से कटा चार पांच, चार से कट किया अठारह। नाउ देखो three x minus two x five x, sorry three x minus two x x, x into x x square plus nine x is equal to ninety. Clear है, ये फाइव उधर गया नाइनटी, अब इसको इधर ले आओ तो x square plus nine x minus ninety is equal to zero. Factor करो नाइन का, देखो एक तो आप बहुत बच्चे इसको टेन से बनाना चाहेंगे बट टेन और वन का बन नहीं रहा, तो फिफ्टीन और सिक्स बनेगा। एक्स स्क्वायर प्लस में fifteen x minus six x minus ninety, x common लिया x plus fifteen minus six common लिया एक्स प्लस फिफ्टीन। एक्स की दो वैल्यू आ गई है, एक सिक्स और एक माइनस फिफ्टीन। रिजेक्ट कर दो, एक्स की वैल्यू सिक्स आ जाएगी, six percent is your answer. बेहतरीन क्वेश्चन है ये, बेहतरीन क्वेश्चन, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। आखिरी क्वेश्चन देखो आज का, twenty six, half of a certain sum. ऐसे क्यों लग रहा है ये कर रखा है हमने, ठीक है शायद हमने शुरू में कर लिया था, ठीक है बट कर लेते हैं। Half of a certain sum is lent at twenty percent rate of interest. देखो आधा पैसा लगाया गया है बीस परसेंट के हिसाब से, two by five of the remaining, जो रिमेनिंग है उसका टू बाय फाइव लगाया गया है पच्चीस परसेंट के हिसाब से, द रिमेनिंग, जो रिमेनिंग बचेगा ना उसको दस परसेंट के हिसाब से। ठीक है, ये लाइन दो बार आ रखा है। If the simple interest receive on the total sum for two year is three sixty, देखो दो साल में थ्री सिक्सटी है तो एक साल में कितना होगा वन एटी, ये हमने कर रखा था थोड़ी देर पहले, वन थाउजेंड आया था इसका आंसर जहां तक मुझे याद है। अब देखो हम क्या करेंगे, प्रिंसिपल मान लेंगे अपनी मर्जी से, हजार मान लिया, वन थाउजेंड, वन थाउजेंड का हाफ फिफ्टी, ठीक है सॉरी हजार नहीं मानते सौ ही मानते हैं, ठीक है। वन हंड्रेड का हाफ कितना होता है फिफ्टी, फिफ्टी लगाया है ट्वेंटी परसेंट से, तो बताओ इंटरेस्ट कितना मिलेगा, दस रुपए। वहीं पे two fifth of the remaining, देखो पच, जब सौ में से पचास यहां लग चुका है तो बचा कितना पचास, पचास का टू फिफ्थ बीस रुपए, बीस रुपए लगाया है पच्चीस के दर से तो कितना पांच रुपए, और रिमेनिंग लगाया है दस परसेंट के हिसाब से, तो तीस का दस तीन, तो टोटल कितना हो गया अठारह रुपए। एक सौ अस्सी वैल्यू है एटीन की। आपसे क्या पूछा है, व्हाट इज सम, तो हंड्रेड की वैल्यू निकाल दो, वन थाउजेंड आ जाएगा, ठीक है। आसान था ये, और यही क्वेश्चन हालांकि पहले भी था, थोड़ा डाउट था मुझे कि क्या पता कुछ अलग होगा, लेकिन उन्होंने सेम ही पूछ रखा था। ओके, तो यहाँ से हमारा Simple Interest भी खत्म होता है। कल हमारा कंपाउंड इंटरेस्ट है और थोड़ा बड़ा चैप्टर है। ओके, तो उसको तुम दो दिन में भी कर सकते हो, क्योंकि वीडियो की लेंथ मुझे लग रहा है डेढ़ घंटे तक होगी। आ, देखते हैं, क्या पता क्वेश्चन ईजी हो, मैंने देखे नहीं है अभी तक, ठीक है। हो सकता है क्वेश्चन ईजी हो, लेकिन इतना पता है कि चौंतीस पैंतीस क्वेश्चन है, ठीक है। तो अच्छे क्वेश्चन होते हैं वो। तो मिलते हैं कल अगली क्लास में, और अगर आप में से किसी ने अभी तक कमेंट वमेंट नहीं किया तो कर देना, ठीक है। चलो bye, take care, good night.